हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात करने वाले हैं रेडियस ऑफ कर्वेचर के बारे में। रेडियस ऑफ कर्वेचर पर बेस्ड क्वेश्चन जेईई मेन में, एडवांस में और different kind of competitive exams में आते रहते हैं। तो रेडियस ऑफ कर्वेचर भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, लेकिन बहुत ही आसान है, बिल्कुल डिफ़िकल्ट नहीं है। तो रेडियस ऑफ कर्वेचर होता क्या है, तो पहले तो हम ये समझ लें कि अगर हम ये कोई कर्व है, ठीक है, जैसे मैंने बनाया इस तरह का कोई कर्व बना हुआ है, और इस कर्व को क्या करते हैं हम ज़रा इसकी थिकनेस बढ़ा देते हैं। ये एक कर्व है और इस कर्व की यहाँ से जैसे ये पाथ हमने लिया हुआ है, ये कोई भी रैंडम पाथ है, तो अगर मैं इसका एक छोटा सा एलिमेंट कंसिडर करूँ तो इसका मैंने ये छोटा सा एलिमेंट कंसिडर किया, ठीक है, ये छोटा सा एलिमेंट मैंने कंसिडर किया। ये एलिमेंट को जिस सर्कल का हिस्सा हम मान सकते हैं, हम मान सकते हैं कि ये जो एलिमेंट है ये एलिमेंट किसी कंप्लीट सर्कल का हिस्सा है, तो ये एलिमेंट जिस कंप्लीट सर्कल का हिस्सा माना जा सकता है उस सर्कल का जो रेडियस आएगा वो कहलाता है रेडियस ऑफ कर्वेचर। ठीक है, जैसे कि अगर मैं मान लेता हूँ कि इसको अगर एक सर्कल का हिस्सा हम मान लें, इस एलिमेंट को जो सर्कल मैंने बनाया यहाँ पर इसका हिस्सा मान लें, तो इस सर्कल का जो रेडियस होगा वो कहलाएगा इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर। इसी तरह से अगर यहाँ पर मैंने एक एलिमेंट कंसिडर किया, मान लो ये एलिमेंट है, ये एलिमेंट जिस सर्कल का हिस्सा माना जा सकता है, इस एलिमेंट को हम जिस सर्कल का हिस्सा मान सकते हैं, अगर मैं एक सर्कल ड्रॉ करूँ यहाँ पर, तो उस सर्कल का जो रेडियस होगा that is the radius of curvature of this element. ठीक है, यहाँ पर जो रेडियस है इसको हमने मान लिया कि ये रेडियस कितना है इस सर्कल का, आर के बराबर है। ठीक है, तो ये है रेडियस ऑफ कर्वेचर इस छोटे से एलिमेंट पर, और ये एलिमेंट बहुत छोटा है। हम इस एलिमेंट को कैसा लेके चल रहे हैं, ये एलिमेंट हम मान के चल रहे हैं D L, it is very small and it can be considered as a particle. ठीक है, ये पार्टिकल की तरफ अप्रोच कर रहा है, ये इतना छोटा है एलिमेंट कि ये पार्टिकल की तरफ अप्रोच करता है, कर रहा है। तब हम ये भी कह देते हैं कि इस पॉइंट का जो रेडी, इस पॉइंट पर कर्व का जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है वो आर के बराबर है। ठीक है, ये जो कर्व है इस कर्व का किसी पॉइंट पर रेडियस ऑफ कर्वेचर निकालना है, तो ये पॉइंट सेलेक्ट किया हमने, इस पॉइंट के अलोंग बहुत छोटा सा एलिमेंट लिया, एलिमेंट का साइज इतना छोटा है कि ऑलमोस्ट पॉइंट लाइक ही है। तब इस एलिमेंट को जिस सर्कल का हिस्सा मान सकते हैं उस सर्कल का जो रेडियस होगा वो रेडियस ऑफ कर्वेचर कहलाता है। तो ये रेडियस ऑफ कर्वेचर हुआ, ये तो रेडियस ऑफ कर्वेचर का है मीनिंग। अब रेडियस ऑफ कर्वेचर को कैलकुलेट करने की अप्रोच क्या है, तो उस अप्रोच के बारे में हम बात करेंगे कि रेडियस ऑफ कर्वेचर को निकालना कैसे है। तो क्या करिए कि सबसे पहले तो जो वेलोसिटी है उस वेलोसिटी की डायरेक्शन पता करिए कहाँ पर है। तो हम मान लेते हैं कि पार्टिकल इस पाथ को फॉलो कर रहा है, ठीक है, पार्टिकल इस तरह से मूव कर रहा है, यहाँ जा रहा है। तो जो एलिमेंट मैंने बनाया है इस पॉइंट पर वेलोसिटी की डायरेक्शन को अगर मैं ड्रॉ करूँ तो जो वेलोसिटी बनेगी वो वेलोसिटी बन जाएगी कुछ इस तरह से, ये वेलोसिटी होगी यहाँ पर। इस वाले पॉइंट पर अगर मैं वेलोसिटी बनाऊँ तो वेलोसिटी इधर आ जाएगी, ठीक है, ये वेलोसिटी है। वेलोसिटी हमेशा पाथ पर कैसी होती है, टेंजेंशियल होती है, तो ये वेलोसिटी हमने बना दी। अब क्या करो कि पार्टिकल का जो टोटल एक्सेलरेशन है उस टोटल एक्सेलरेशन के कंपोनेंट करो। तो मैं मान लेता हूं कि इस पार्टिकल का जो टोटल एक्सेलरेशन है इस वाली पोजीशन पर, यहाँ पर इसका टोटल एक्सेलरेशन कितना मान लें हम, कुछ एज्यूम कर लेते हैं। क्या एज्यूम कर लिया जाए इसके एक्सेलरेशन को, मैं मान लेता हूँ कि इसका जो टोटल एक्सेलरेशन है वो ये है, ये है total acceleration A T, capital T है यहाँ पर। फिर क्या करना है अगली स्टेप में आपको कि इस एक्सेलरेशन के दो कंपोनेंट करो, एक कंपोनेंट लो इस डायरेक्शन में इस एक्सेलरेशन का, यानी सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ, इसको लिखेंगे हम ए आर, और दूसरा कंपोनेंट करो टेंजेंशियल डायरेक्शन में, इसको लिखेंगे हम ए टी के बराबर, ठीक है। तो ये जो ए टी है टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, और जो ये वाला कंपोनेंट है ए आर, ये कहलाएगा रेडियल एक्सेलरेशन। अब रेडियल एक्सेलरेशन का फॉर्मूला होता क्या है, रेडियल एक्सेलरेशन का फॉर्मूला होता है A R equal to V square by R, और इसमें ये जो आर है ये क्या चीज़ है, ये है रेडियस ऑफ कर्वेचर, इसी को रेडियस ऑफ कर्वेचर कहते हैं। तो रेडियस ऑफ कर्वेचर को कैलकुलेट करने में सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का बहुत बड़ा रोल है, ठीक है। और सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन कौन सा एक्सेलरेशन होता है, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होता है वो एक्सेलरेशन जो कि वेलोसिटी के परपेंडिकुलर है और सेंटर की तरफ डायरेक्टेड है। तो सबसे पहले क्या करना है आपको, टोटल एक्सेलरेशन पता करना है कहाँ है पार्टिकल का। टोटल एक्सेलरेशन आने के बाद उसके कंपोनेंट कर देना है, एक कंपोनेंट टेंजेंशियल डायरेक्शन में, एक रेडियल डायरेक्शन में, ठीक है। तो जो रेडियल डायरेक्शन में कंपोनेंट आएगा टोटल एक्सेलरेशन का, ये सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होगा, इसको आप लिख देंगे वी स्क्वायर बाई are के बराबर, ठीक है। यहाँ पर एक और एग्जाम्पल लेता हूँ मैं समझाने के लिए आपको। मान लेते हैं कि यहाँ पर इस वाले पॉइंट पर जो टोटल एक्सेलरेशन है इस एलिमेंट पर, टोटल एक्सेलरेशन का पार्टिकल का मैं मान लेता हूँ कि कुछ इस तरह का है, यहाँ है टोटल एक्सेलरेशन, तो इधर नहीं आ सकता। खैर एक टोटल एक्सेलरेशन मैं मान लेता हूँ, कहाँ ले लूँ इसका, इधर मान लेता हूँ, इसका टोटल एक्सेलरेशन जो है इस डायरेक्शन में है, ये है टोटल एक्सेलरेशन। तो टोटल एक्सेलरेशन का जो एक कंपोनेंट आएगा वो एक कंपोनेंट मैंने लिया टेंजेंशियल डायरेक्शन में, इसको लिखा ए टी, ये है टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। और जो ये वाला एक्सेलरेशन है ये कौन सा हो जाएगा, इस डायरेक्शन में रेडियल एक्सेलरेशन, रेडियल या इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम सेंट्रीपीटल, इसको हम सेंट्रीपीटल एक्सेलरेशन भी कहते हैं। तो जो सेंट्रीपीटल एक्सेलरेशन आया ए आर, ये कैसा होना चाहिए, ये होना चाहिए वेलोसिटी की परपेंडिकुलर। मैंने इस बार क्या काम किया है, देखो ए टी मैंने इस डायरेक्शन में जानबूझ के इसलिए लिया है कि जो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन आए वो वेलोसिटी की अपोजिट डायरेक्शन में आए। तो देखो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन वेलोसिटी की अपोजिट डायरेक्शन में है, है ना। तो इससे इस समय पार्टिकल की स्पीड कैसी हो रही होगी, कम हो रही होगी। तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन अगर वेलोसिटी की अपोजिट डायरेक्शन में होगा तो पार्टिकल की स्पीड कैसी होगी, कम होगी। और जो ये वाला एक्सेलरेशन है रेडियल एक्सेलरेशन, ये radial acceleration is always perpendicular to velocity and directed toward the centre of the, uh, circular path और सेंटर ऑफ कर्वेचर कह सकते हैं इसको। तो, uh, अब यहाँ पर अगर हमको रेडियस ऑफ कर्वेचर निकालनी होगी तो उसका तरीका क्या होगा, यहाँ पर भी वही होगा, radius of curvature equal to V square upon centripetal acceleration A R. ठीक है, तो बेसिक चीज़ अब आप समझ गए हैं कि रेडियस ऑफ कर्वेचर निकालने के लिए जो फॉर्मूला यूज होगा वो ये होगा, वेलोसिटी का square upon the component of acceleration which is perpendicular to the direction of velocity, right. तो ये रेडियस ऑफ कर्वेचर हम कैलकुलेट इस तरह से किया करेंगे। तो थोड़ा और मैं आगे यहाँ पर डिटेल में लिख देता हूँ कि रेडियस ऑफ कर्वेचर अगर आपको कैलकुलेट करना है तो उसके लिए तरीका क्या है। उसका तरीका ये है, रेडियस ऑफ कर्वेचर होगा v square, this is the velocity of the particle and this is the radial acceleration A R. Radial acceleration यानी कि directed toward the centre of circular path और toward the centre of curvature, right. तो v square upon A R, और ए आर क्या है इसमें, सेंट्रीपीटल एक्सेलरेशन है। अप्रोच क्या होगी इसकी सॉल्व करने के लिए, सबसे पहले आपको करना क्या है, तो ये देखिए पॉइंट्स लिखे, लिख दिए मैंने बुलेट बना के। सबसे पहले आप क्या करेंगे, टोटल एक्सेलरेशन निकालिए पार्टिकल का। इसके बाद resolve total acceleration along and perpendicular to the velocity. तो टोटल एक्सेलरेशन के दो कंपोनेंट करना है आपको, एक होगा वेलोसिटी के अलोंग, अब ये वेलोसिटी की डायरेक्शन में भी हो सकता है अगर स्पीड इंक्रीज हो रही है, ये वेलोसिटी की अपोजिट डायरेक्शन में भी हो सकता है अगर स्पीड डिक्रीज हो रही है। लेकिन जो दूसरा कंपोनेंट होगा that component will be always perpendicular to the direction of velocity, वो वेलोसिटी के परपेंडिकुलर ही आएगा, और ये होगा रेडियल एक्सेलरेशन या सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया है component of acceleration perpendicular to velocity is centripetal acceleration Component of acceleration which is tangential to velocity is tangential acceleration. तो जो टेंजेंशियल डायरेक्शन में है वो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन है, और जो वेलोसिटी के परपेंडिकुलर है वो सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन है। ठीक, तो इसको याद रखना है। इसके अलावा रेडियस ऑफ कर्वेचर को कैलकुलेट करने के लिए एक और फॉर्मूला भी है, ये वाला। लेकिन ये फॉर्मूला आपको तब यूज़ करना है, ये फॉर्मूला तब यूज़ करना है जब आपको पाथ की इक्वेशन दी हुई हो। पार्टिकल जिस पाथ को फॉलो कर रहा है अगर उसकी इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी दी हुई है, यानी एक्स और वाई में इक्वेशन दी हुई है पार्टिकल की, तो ये वाला फॉर्मूला यूज़ करना है। तो इसका डिस्कशन हम आगे करेंगे, इसको कैसे यूज़ करना है। ये है रेडियस ऑफ कर्वेचर, और जो वाई और एक्स में पार्टिकल की इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी दी हुई है उस इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी से आप ये चीज़ें निकालेंगे, d y by d x and d two y over d x square, right. अब हम क्या करते हैं, इस पर लेते हैं एक एग्जाम्पल लेते हैं, हम थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं इसको। तो मैं सबसे पहला एग्जाम्पल इस पर ले रहा हूँ रेडियस ऑफ कर्वेचर के लिए। प्रोजेक्टाइल मोशन का एक एग्जाम्पल हम ले लेते हैं, ठीक है। तो प्रोजेक्टाइल मोशन के एग्जाम्पल को लेने में सिचुएशन ये मैं मान लेता हूँ कि एक पार्टिकल को ग्राउंड से प्रोजेक्ट किया है, ठीक है, और ये उसका पाथ है। पार्टिकल को जब प्रोजेक्ट किया तो उसकी जो इनिशियल वेलोसिटी है, यानी कि वेलोसिटी ऑफ प्रोजेक्शन, इसको लिया है हमने u, and angle of projection, यहाँ पर जो एंगल ऑफ प्रोजेक्शन है वो कितना है, थीटा के बराबर है। और यहाँ पर मान लेते हैं ये पॉइंट है ए, ये पॉइंट है B, and this is the point which is at which is the maximum height. तो ये वाली जो पोजीशन है ये प्रोजेक्टाइल मोशन की मैक्सिमम हाइट है, ठीक है। ये इंफॉर्मेशन हमारे पास है। Obviously acceleration due to gravity is constant and vertically downward throughout, ठीक है। जी की वैल्यू वर्टिकली डाउनवर्ड है और कांस्टेंट है। हमको निकालना इसमें यह है कि find radius of curvature, radius of curvature कहाँ पर निकालना है, एट पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन। एक तो निकालना है पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन पर, और सेकंड केस में निकालना है एट मैक्सिमम हाइट। दो जगह पर हमको कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो इसके कैलकुलेशन के लिए हम क्या करते हैं, हम मान लेते हैं कि यहाँ पर मैं लिखता हूँ, इसका सोल्यूशन लिखूँगा मैं, ठीक है, और पार्ट ए का लिखूँगा। तो इसमें आपको याद रखना है, जैसे कि पहले आपको बताया था, उसी अप्रोच को आप फॉलो करेंगे कि सबसे पहले क्या बताया है आप बोले तो नहीं, सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले हमको पता करना है कि टोटल एक्सेलरेशन की डायरेक्शन क्या है, टोटल एक्सेलरेशन किस डायरेक्शन में है पार्टिकल का। तो जो टोटल एक्सेलरेशन है वो ओबियसली कहाँ पर है, वो तो वर्टिकली डाउनवर्ड है यहाँ पर जी, ठीक है। और इसकी जो पार्टिकल की वेलोसिटी है पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन पर, वो वेलोसिटी की डायरेक्शन ये है। तो नेक्स्ट स्टेप जो थी, मैंने आपको बताया था कि टोटल एक्सेलरेशन के कंपोनेंट करने हैं। एक कंपोनेंट होगा वेलोसिटी के अलोंग और एक देखना है वेलोसिटी के परपेंडिकुलर, ठीक है। तो ये जो डायरेक्शन मैंने बना रहा हूँ यहाँ पर, ये जो डायरेक्शन मैंने बनाई, ये बनाई है मैंने परपेंडिकुलर, और जो ये डायरेक्शन मैंने ड्रॉ की, ये डायरेक्शन है वेलोसिटी के अलोंग। अब एंगल के बारे में हम लिखते हैं कि कौन सा एंगल कितना है, तो ये है वेलोसिटी और ये उस पर परपेंडिकुलर है, तो ये टोटल एंगल कितना होगा, 90 डिग्री होगा, है ना। तो इसलिए ये वाला एंगल कितना हुआ, ये है 90 माइनस थीटा, ठीक है, ये है 90 माइनस थीटा, तो ये एंगल कितना हो जाएगा, थीटा। तो जी का कंपोनेंट परपेंडिकुलर टू वेलोसिटी आता है जी कॉस थीटा, और यहाँ पर मिला हमको जी साइन थीटा के बराबर, ठीक है। तो जी कॉस थीटा और जी साइन थीटा ये दो कंपोनेंट आए। अब जो ये वाला कंपोनेंट है ये वेलोसिटी के परपेंडिकुलर कंपोनेंट है, इसलिए ये तो क्या बनाएगा, ये बनाएगा रेडियल एक्सेलरेशन, ठीक। और जो ये वाला कंपोनेंट है यहाँ पर, ये बनाएगा टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। तो रेडियस ऑफ कर्वेचर को हम डिफाइन करते हैं आर इक्वल टू वेलोसिटी का स्क्वायर अपॉन रेडियल एक्सेलरेशन या सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। तो पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन पर यहाँ पर वेलोसिटी कितनी है, यू के बराबर है, तो इसको लिखूंगा मैं यू स्क्वायर अपॉन एक्सेलरेशन कितना है, g cos theta, g cos theta के बराबर। और यही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। यहाँ पर जो रेडियस ऑफ कर्वेचर होगी पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन पर वो इतनी है और यही आ गया आंसर, ठीक है। इसके बाद सेकंड पार्ट का सोल्यूशन बनाना है हमको। तो सेकंड पार्ट के सोल्यूशन में सेकंड पार्ट में कहाँ पर निकालना है radius of curvature? Second part में निकालना है मैक्सिमम हाइट पर। तो जब पार्टिकल मैक्सिमम हाइट पर पहुंचेगा, ठीक है, तो यहाँ पर इसकी वेलोसिटी का जो कंपोनेंट होगा वो केवल हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा, और हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट कितना होगा यहाँ you cos theta के बराबर। And acceleration due to gravity is vertically downward and this is the total acceleration of the particle. This is the total acceleration of the particle and this total acceleration is already perpendicular to velocity. ये acceleration velocity के already perpendicular है, ठीक है। तो radius of curvature r equal to कितना हो जाएगा, वेलोसिटी का वो, वेलोसिटी कितनी है you cos theta, तो वेलोसिटी को हम लिख देंगे यहाँ u cos theta, u cos theta का स्क्वायर डिवाइडेड बाय, और यहाँ पर एक्सेलरेशन कितना है जी के बराबर है, ठीक है। तो ये आंसर आ गया radius of curvature top most point पर। तो रेडियस ऑफ कर्वेचर आ गई है हमारे पास टॉप मोस्ट पॉइंट पर। ये आंसर हो गया सेकंड पार्ट का, ठीक है। अच्छा, दूसरा एग्जाम्पल हम ले लेते हैं इसके आगे। दूसरे एग्जाम्पल में मैं लेता हूँ कि हमारे पास एक टावर है, ठीक है, और उस टावर की कुछ हाइट मान लेंगे हम। तो ये तो है एक टावर जहाँ से हम पार्टिकल को प्रोजेक्ट करेंगे। ये मान लिया मैंने एक टावर है और ये ग्राउंड से इसकी कुछ हाइट दी हुई है। अभी हम मान लेते हैं क्या हाइट है इसकी। तो हमने मान लिया कि जो इसकी हाइट है वो कितनी है, एच के बराबर है, ठीक है। और ये एच कितना है, एक पार्टिकल को यहाँ से प्रोजेक्ट करते हैं। एक पार्टिकल को इनिशियल वेलोसिटी यहाँ से हमने दे दी है, कितनी दे दें इनिशियल वेलोसिटी, मान लेते हैं कि ये वेलोसिटी है फाइव मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो अगर हमने इसको फाइव मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी से प्रोजेक्ट किया है तो इसका जो पाथ है वो किस तरह का होगा, इसका पाथ होगा प्रोजेक्टाइल मोशन, इस तरह का ये पाथ हो जाएगा। तो ये हमने पार्टिकल के पाथ को ड्रॉ कर दिया है यहाँ पर, ठीक है। प्रोजेक्टाइल मोशन होगा यहाँ पर, ये पार्टिकल का पाथ बना दिया है। Acceleration due to gravity as it is कैसा होगा, कांस्टेंट होगा, और उसकी वैल्यू कितनी होगी, जी के बराबर है और वर्टिकली डाउनवर्ड है। लेकिन इनिशियली वेलोसिटी का जो वर्टिकल कंपोनेंट है वो कितना है, ज़ीरो है, यानी कि U Y initial vertical component of velocity यू वाई कितना है? ज़ीरो है। और हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी कितना है? You x, वो है फाइव मीटर पर सेकेंड के बराबर। ठीक, अब हमको रेडियस ऑफ कर्वेचर निकालना है इसमें। तो रेडियस ऑफ कर्वेचर हम निकालने के लिए करते क्या है, हम निकालते हैं इसमें फाइंड रेडियस ऑफ कर्वेचर। मैं पहला केस ले लेता हूँ इसमें, find radius of curvature at t equal to one second. One second पर रेडियस ऑफ कर्वेचर निकालना है इसमें। तो वन सेकेंड पर रेडियस ऑफ कर्वेचर निकालना है तो अप्रोच तो वही होगी। क्या होगी अप्रोच? हमको सबसे पहले क्या पता करना है कि पार्टिकल की जो टोटल वेलोसिटी है उस वेलोसिटी की डायरेक्शन क्या है, फिर देखना है कि टोटल एक्सेलरेशन की डायरेक्शन क्या है, फिर एक्सेलरेशन के दो कंपोनेंट करने हैं, एक कंपोनेंट होगा वेलोसिटी के अलोंग, एक हो जाएगा वेलोसिटी के परपेंडिकुलर। जो वेलोसिटी के परपेंडिकुलर कंपोनेंट आएगा वो सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन होगा और उसी से फिर हम उसकी हेल्प से निकाल लेंगे रेडियस ऑफ कर्वेचर। तो सबसे पहले क्या पता करना है हमको, पार्टिकल की वेलोसिटी स्पीड एक सेकंड पर क्या होगी। ठीक है, speed of particle at one second. तो वेलोसिटी का वाई कंपोनेंट निकालना होगा, तो v y equal to u y plus a y into t. मैं वर्टिकल डायरेक्शन में ये फर्स्ट काइनेमेटिकल इक्वेशन लगा रहा हूँ। तो v y equal to initial vertical velocity तो ज़ीरो है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी को हम टेन ले लेते हैं वर्टिकली डाउनवर्ड, और टाइम कितना है वन सेकेंड। तो वर्टिकल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी आ जाएगा टेन मीटर पर सेकेंड। तो पार्टिकल की जो वेलोसिटी है एक सेकेंड के बाद, ठीक है, तो मैं मान लेता हूँ पार्टिकल यहाँ कहीं है, एक सेकंड के बाद पार्टिकल कहाँ पर पहुँच गया, यहाँ कहीं, तो उसकी जो वेलोसिटी है उसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट तो ये होगा, और नेट वेलोसिटी कहाँ पर होगी, यहाँ कहीं होगी। ये टेंजेंशियल बना देता हूँ, थोड़ा स्पेस की ज़रूरत और पड़ेगी हमें, तो मैं इसको कर देता हूँ थोड़ा शिफ्ट कर देता हूँ ज़रा इसको यहाँ से राइट साइड में, इसको भी हम शिफ्ट कर देते हैं और इससे हमारा काम हो जाना चाहिए। ठीक है, इतने जगह से काम हो जाएगा। तो जो टोटल वेलोसिटी मैं पाथ पे बना रहा हूँ वो देखो, ये टोटल वेलोसिटी तो बनाएँगे हम कैसे, टेंजेंशियल होगी, ठीक है, और हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी ये वाली है, ठीक, ये हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी है, और इसकी जो वर्टिकल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी है वो ये वाला है। एरो देख के उसके मैग्नीट्यूड को मत गैस करना, सिंबॉलिकली बना रहा हूँ, मैग्नीट्यूड के हिसाब से नहीं बना रहा हूँ, नहीं तो टेन मीटर पर सेकेंड का एरो ओबियसली बड़ा होना चाहिए। तो ये वर्टिकल कंपोनेंट है, ये है टेन मीटर पर सेकेंड, और जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है वो है फाइव मीटर पर सेकेंड, और जो रिजल्टेंट वेलोसिटी है वो रिजल्टेंट वेलोसिटी कौन सी है, ये वाली, ये रिजल्टेंट वेलोसिटी है। तो इसकी जो स्पीड है V, यानी कि जो टोटल वेलोसिटी होगी v, वो हो जाएगी इन दोनों का रिजल्टेंट। तो रिजल्टेंट कितना हुआ? रिजल्टेंट हुआ फाइव का स्क्वायर प्लस टेन का स्क्वायर रिजल्टेंट, क्योंकि दोनों परपेंडिकुलर हैं। तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव प्लस हंड्रेड, यानी कि ये जाएगा अंडर रूट वन ट्वेंटी फाइव, या इसको फाइव रूट फाइव भी लिख सकते हो। तो ये क्या आई है? Total velocity five root five. अच्छा, अब इसमें देखो जो टोटल एक्सेलरेशन है पार्टिकल का वो तो ये होगा वर्टिकली डाउनवर्ड। तो टोटल एक्सेलरेशन मैंने बना लिया जी, और जी का जो एक्सेलरेशन है टोटल, ये मैंने लिखा जी जिसकी वैल्यू टेन है। अच्छा, अब हमें कंपोनेंट चाहिए तो इस एंगल की ज़रूरत पड़ेगी। ये एंगल है थीटा, कौन सा एंगल बना लिया मैंने? ये थीटा है। तो ओबियसली ये एंगल कितना हो जाएगा? ये 90 माइनस थीटा होगा। अब एक्सेलरेशन का कंपोनेंट चाहिए हमको ये वाला, ये कितना होगा? ये एंगल थीटा हो जाएगा, तो ये आएगा जी कॉस थीटा। और एक कंपोनेंट इसका यहाँ आएगा, वो मैं बना नहीं रहा हूँ, अदरवाइज डायग्राम कंजेस्टेड हो जाएगा। ये होगा जी साइन थीटा के बराबर, ठीक है। अब ये कंपोनेंट जो है एक्सेलरेशन का, ये इसकी वेलोसिटी के परपेंडिकुलर है। So this is the radial acceleration, okay. तो ये क्या देगा हमको? ये देगा हमको रेडियल एक्सेलरेशन ए आर देगा ये। लेकिन अब हमारी जो रिक्वायरमेंट है उसमें हमको थीटा भी चाहिए, तो थीटा कैसे निकालें? थीटा निकालना भी बहुत ही आसान है। ये जो आप ट्राइंगल देख रहे हो यहाँ पर, इस ट्राइंगल में टेन थीटा इक्वल टू कितना मिल जाएगा हमको? Tan theta equal to perpendicular upon base, यानी टेन बाई फाइव। तो टेन थीटा कितना आ गया? टेन थीटा टू की इक्वल आ गया। अगर टेन थीटा टू है तो कॉस थीटा कितना हो जाएगा? कॉस थीटा हो जाएगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो यहाँ पर परपेंडिकुलर टू है और बेस कितना ले लेंगे हम? वन, ठीक है। बहुत ही सिंपल सी चीज़ है ये, इतना मैथमेटिक्स तो हम सभी को आता है कि अगर एक राइट एंगल ट्राइंगल में, जैसे राइट एंगल ट्राइंगल मैंने बनाया, ये एंगल थीटा है, परपेंडिकुलर टू है, बेस कितना है? वन है, तो हाइपोटेनियस कितना हो जाएगा? रूट फाइव। तो कॉस थीटा कितना लिख सकते हैं हम यहाँ से? One upon under root five के बराबर, ठीक है। तो ये सारा जो हमने कैलकुलेशन किया था वो यहाँ पर रखा हुआ है। अब देखो रेडियल एक्सेलरेशन हमको निकालना है, तो रेडियल एक्सेलरेशन आएगा, रेडियल एक्सेलरेशन आएगा A R equal to G cos theta. G की वैल्यू टेन है और कॉस थीटा कितना है? वन बाई रूट फाइव, ठीक है। चलो इसको ऐसे लिखा रहने देते हैं। रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होगा? रेडियस ऑफ कर्वेचर होगा इसमें वेलोसिटी का स्क्वायर, तो वेलोसिटी कितनी आई थी? फाइव रूट फाइव आई थी।
उसका स्क्वायर अपॉन रेडियल एक्सेलरेशन कितना है? रेडियल एक्सेलरेशन हो जाता है फाइव रूट फाइव सॉरी ये टेन बाई रूट फाइव तो ten upon root five root five को भेज देते हैं ऊपर तो सॉल्व करने पर ये बचेगा twenty five into five into root five by ten. अब इसको चाहे तो ऐसे लिखा रहने दो, या twenty five into five one twenty five, ये हो जाएगा twelve point five root five metre के बराबर। तो ये क्या आ गया रेडियस ऑफ़ कर्वेचर, ठीक है? तो ये हुआ रेडियस ऑफ़ कर्वेचर की वैल्यू। कब है ये रेडियस ऑफ़ कर्वेचर? ये रेडियस ऑफ़ कर्वेचर है एक सेकंड पर। तो रेडियस ऑफ़ कर्वेचर के कॉन्सेप्ट को हमने इससे समझा और ये जो कैलकुले कैलकुलेशन है इसको मैंने पीछे मैग्नीफाई करके दिखाया तो आप उसमें भी देख सकते हो वीडियो को थोड़ा बैक जाके, ठीक है। तो ये दो एग्जाम्पल हमने लिए, आपको याद रखना है इस प्रोसेस को, इसको हम फॉलो करते रहेंगे क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। इसके बाद एक छोटा सा क्वेश्चन और ले लें। क्वेश्चन क्या कहता है ये? ये क्वेश्चन ये कहता है कि a particle of mass m is moving with constant velocity v on a smooth horizontal surface. तो स्मूथ हॉरिजॉन्टल सरफेस पर पार्टिकल वेलोसिटी v से मूव कर रहा है। A constant force F starts acting on particle, a constant force F starts acting on particle perpendicular to velocity v. Radius of curvature after force starts acting is. तो देखो बहुत ही सिंपल सी चीज़ है कि अगर कोई पार्टिकल मूव कर रहा है कांस्टेंट वेलोसिटी v से, अगर पार्टिकल की वेलोसिटी कांस्टेंट है, ठीक है, पार्टिकल की जो वेलोसिटी है अगर कांस्टेंट है v के बराबर और उस पर लगने वाला जो फोर्स है वो वेलोसिटी के ऑलरेडी परपेंडिकुलर दिया हुआ है, तो अगर फोर्स वेलोसिटी के परपेंडिकुलर है तो ये कौन सा फोर्स हुआ? ये हो जाएगा, आ, ये हो जाएगा सेंट्रीपिटल फोर्स, ठीक है। तो अगर ये सेंट्रीपिटल फोर्स है तो इसकी वैल्यू क्या होगी? F equal to mass into acceleration यानी we square by are, और रेडियस ऑफ कर्वेचर हो जाएगा इसका M V square by F के बराबर, और यही हो गया इसका आंसर, ठीक है। M V square by F, answer कौन सा हुआ इसका? ए, तो ऑप्शन ए इज करेक्ट. आसान सा क्वेश्चन था। अब हम बढ़ते हैं एक दूसरे क्वेश्चन की तरफ। ये बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है।
ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है and it is a very good problem. इसमें क्या हो रहा है, इस क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन ये कहता है the figure shows the velocity and acceleration of a point like body at the initial moment of its motion. तो ये पॉइंट लाइक बॉडी है और ये अपना मोशन यहाँ से स्टार्ट कर रहा है। देखो जेई की या कॉम्पिटिटिव एग्जाम के जब आप क्वेश्चन पढ़ें तो उसके हर एक वर्ड को आपको ठीक से एब्जॉर्ब करना है, मीनिंग निकालना है। इनिशियल मोमेंट ऑफ मोशन दिया है, यानी कि इनिशियल वर्ड का मतलब है कि ये इनिशियल स्टेट है जो डायग्राम में दिया गया है, ठीक है। The acceleration vector of the body remains constant. अब इसमें यह भी कहा गया है कि ये जो एक्सेलरेशन वेक्टर ये कांस्टेंट है और उसकी वैल्यू कितनी है, 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर है। The minimum radius of curvature of trajectory of the body is, so they are asking what is the minimum radius of curvature. अब यहाँ पर देखो ये तो एक नई चीज़ आ गई, minimum radius of curvature. Diagram को मैं थोड़ा और क्लियर करके आपके सामने लेके आऊँ तो ये जो रेडियस, ये जो एक्सेलरेशन वेक्टर है 2 metre per second square, it is given in the question that this acceleration vector is constant and this velocity is 8 metre per second. लेकिन ये जो वेलोसिटी है, ये वेलोसिटी एक्सेलरेशन के पैरेलल या एंटी पैरेलल नहीं है। तो हम क्या करते हैं इसमें, इसमें हम उल्टा काम कर रहे हैं, इसमें हम एक्सेलरेशन के कंपोनेंट नहीं कर रहे, इसमें वेलोसिटी के कंपोनेंट करूंगा, क्योंकि क्वेश्चन का जो नेचर है उसमें कुछ डिफरेंट चीज़ पूछी गई है हमसे। तो यहाँ पर ध्यान दो, ये जो इस लाइन को अगर मैं आगे बढ़ाऊँ, ठीक, तो ये एंगल कितना आता है, ये एंगल मिलेगा हमको 30 डिग्री, क्योंकि जो टोटल एंगल है ये 180 होगा, ये 150 है तो ये 30 हुआ। अब मैंने वेलोसिटी के कंपोनेंट किए यहाँ पर, तो एक कंपोनेंट वेलोसिटी का मैंने यहाँ पर लिया, ये वेलोसिटी का कंपोनेंट आ जाएगा 8 साइन 30, 8 साइन 30 यानी कि 4 मीटर पर सेकेंड। और जो ये वाला कंपोनेंट है which is opposite to the direction of acceleration, ये आएगा 8 कॉस 30 यानी 4 रूट थ्री के बराबर, ठीक है। अब देखो पार्टिकल की जब हम रेडियस ऑफ कर्वेचर लिखेंगे तो रेडियस ऑफ कर्वेचर होगा R equal to V square upon A R. अब इस क्वेश्चन में ये पूछा है कि रेडियस ऑफ कर्वेचर मिनिमम कब होगा, तो देखो रेडियस ऑफ कर्वेचर मिनिमम तब होगा जब इन दोनों में इस तरह का चेंज हो कि रेडियस ऑफ कर्वेचर मिनिमम हो जाए। इसमें जो रेडियल एक्सेलरेशन है या एक्सेलरेशन है 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ये एक्सेलरेशन तो कांस्टेंट है एक्सेलरेशन वेक्टर, लेकिन we change कर सकते हैं हम। ये जो एक्सेलरेशन है 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ये इस वेलोसिटी की अपोजिट डायरेक्शन में है, तो ये वाली वेलोसिटी कैसी होती जाएगी, कम होती जाएगी। ये वेलोसिटी डिक्रीज होते होते जब ज़ीरो हो जाएगी, यानी when tangential velocity या टेंजेंशियल ना लिख के मैं इधर लिख देता हूँ कि when this component when this component of velocity become zero radius of curvature कैसे हो जाएगी? मिनिमम हो जाएगी। यानी कि अगर v minimum हो गया और ए आर कांस्टेंट है तो जैसे ही v minimum होगा तो रेडियस ऑफ़ कर्वेचर भी मिनिमम हो जाएगी। ठीक है? तो बस अब हमारे पास सॉल्यूशन आ जाएगा। तो ये आ जाएगा इसमें r equal to V square. तो वेलोसिटी कौन सी बचनी चाहिए हमारे पास? केवल four metre per second, eight sine thirty. और ये वाला कंपोनेंट वेलोसिटी का ज़ीरो। ये ज़ीरो होगा क्यों? क्योंकि एक्सेलरेशन इस वेलोसिटी की अपोजिट डायरेक्शन में है। तो उसको मैंने लिखा we square यानी कि फोर स्क्वायर। और जैसे ही ये वाली वेलोसिटी ज़ीरो होगी तो ये एक्सेलरेशन अपने आप कैसा हो गया? वेलोसिटी के परपेंडिकुलर हो गया। उस समय वेलोसिटी कौन सी बची हुई होगी? केवल फोर मीटर पर सेकेंड। तो ये फोर मीटर पर सेकेंड की जो वेलोसिटी है, इसके परपेंडिकुलर एक्सेलरेशन रहेगा और उसकी वैल्यू कितनी होगी? टू। अच्छा, अब किसी के मन में ये सवाल भी आ सकता है कि अगर ये वाली वेलोसिटी चेंज हो रही है तो ये चेंज होगी कि नहीं? देखो, ये चेंज नहीं होगी। वेलोसिटी तभी चेंज होती है, यानी कि वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड तब चेंज होता है जबकि एक्सेलरेशन वेलोसिटी के पैरेलल या एंटी पैरेलल हो। ठीक है, इसको मैं लिख भी देता हूँ यहाँ पर, magnitude of velocity can change when acceleration exists parallel or anti parallel to velocity. तो जो एक्सेलरेशन है ये वाला, ये इस कंपोनेंट के अपोजिट डायरेक्शन में, तो ये कंपोनेंट तो वेलोसिटी का चेंज होता रहेगा, लेकिन जो ये वाला कंपोनेंट है, this component of velocity remains constant. ठीक है, तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन जो होता है वो या तो स्पीड को बढ़ाता है या कम करता है, लेकिन वो स्पीड को बढ़ाने या कम करने के लिए कैसे करेगा? जिस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन है उस डायरेक्शन में वेलोसिटी का कंपोनेंट चेंज होगा। तो यहाँ पर ये जो एक्सेलरेशन है वेलोसिटी की अपोजिट डायरेक्शन में है, तो ये कंपोनेंट डिक्रीज होता जाएगा। ये कम होते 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 जैसे ही ज़ीरो होगा तो कौन सा कंपोनेंट बचेगा? केवल फोर मीटर पर सेकेंड, उसकी डायरेक्शन ये है। तो ये एक्सेलरेशन अपने आप उसकी परपेंडिकुलर हो जाएगा, 90 डिग्री का एंगल बन जाएगा। जैसे ये 90 डिग्री एंगल बना तो ये हो गया सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन और ये उसकी परपेंडिकुलर वेलोसिटी हो गई, और इस इंस्टेंट पर रेडियस ऑफ कर्वेचर हो जाएगी मिनिमम। ठीक है, तो minimum radius of curvature आर मिनिमम आ कितना जाएगा, ये हो जाएगा सिक्सटीन बाई टू यानी कि एट मीटर। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा एट मीटर और कौन सा ऑप्शन करेक्ट है इसका? C option is correct. Okay, तो फर्दर डिस्कशन हम अभी और आगे डिस्कशन इसमें और बाकी है तो वो करेंगे। आज के लिए आप जो डिस्कशन है इतना ही पढ़िए, इसके आगे कुछ और बेहतरीन क्वेश्चंस हैं, वो क्वेश्चंस भी मैं अभी लेके आऊँगा। और इसमें से अगर आप प्लेलिस्ट में जाकर देखेंगे चैनल पर तो उसमें एरोडोव के दो क्वेश्चंस सॉल्व किए हुए हैं मैंने, जिसमें कि रेडियस ऑफ कर्वेचर का कैलकुलेशन है और वो बहुत ही बढ़िया क्वेश्चंस है। तो इस डिस्कशन के बाद में वो वाले क्वेश्चन भी कुछ इसमें आपको ऐड करूँगा कुछ और अच्छे प्रॉब्लम के साथ। इसके अलावा एक चीज़ और मैंने कहा था, उसका मैं अभी एग्जांपल नहीं ले पा रहा हूँ क्योंकि टाइम की अभी शॉर्टेज है, कि जो ये वाला पार्ट है इसको हम कैसे यूज़ करेंगे, इस फॉर्मूले को रेडियस ऑफ कर्वेचर के लिए क्या यूज़ करेंगे, तो इसका भी मैं एक एग्जांपल लूँगा, ठीक है। तो ये वाला डिस्कशन मैं यहीं पर कंप्लीट करता हूँ। नेक्स्ट वीडियो के लिए आप वेट करिए, तब तक के लिए बाय बाय।